अगर आपके पास भी एक ड्रोन या आप एक ड्रोन को बनाने का सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए। ये वीडियो कंप्लीट वॉच करें क्योंकि ये वीडियो बचा सकता है आपका बहुत सारा पैसा और टाइम। ड्रोन में बैटरी का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर हम अपने ड्रोन में अच्छा बैटरी यूज करते हैं तो हमें ज्यादा फ्लाइट टाइम मिलेगा। अगर हम नॉर्मल बैटरी यूज करते हैं तो हमें कम फ्लाइट टाइम मिलेगा। लेकिन बैटरी अच्छे से चार्ज होना भी जरूरी है, तभी आपको ड्रोन में अच्छा फ्लाइट टाइम मिल पाएगा। अगर आपने एक अच्छा चार्जर सेलेक्ट कर लिया तो आपको ड्रोन में बहुत कुछ मिलने वाला है, जैसे लॉन्ग फ्लाइट टाइम, जिससे आप अपने ड्रोन को लंबे समय तक उड़ा सकते हो। बैटरी का लाइफ बढ़ जाएगा, जिससे बैटरी ज्यादा दिन तक चलेगा। और बैटरी जब अच्छे से चार्ज होगा तो बैटरी जल्दी खराब नहीं होगा, इससे आपका पैसा भी बचेगा। यह है एक बैटरी चार्जर जिससे हम ड्रोन के बैटरी को चार्ज करते हैं और ये चार्जर मिलने वाला है आपको बिल्कुल फ्री। कैसे? वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। इसका नाम है iMax B6 AC, market में सबसे ज्यादा बिकने वाला सस्ता और अच्छा चार्जर। करते हैं बैटरी को चार्ज और देखते हैं इस चार्जर में हमें क्या फंक्शंस एंड फीचर्स मिलता है। बॉक्स में charger, cable, T plug, wires, manual आता है। 80 वाट के साथ आने वाला ये चार्जर डुअल पावर सपोर्ट करता है, जिससे हम चार्जर को AC और DC power supply देकर बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। यहाँ AC power input है और यहाँ DC जो 10 से 20 वोल्ट सपोर्ट करता है। ये है डिस्प्ले, यहाँ सारा प्रोग्राम दिखता है। इन स्विचेस से चार्जर को सेट कर सकते हैं। ये है आउटपुट चार्जिंग लीड, यहाँ बैटरी का पावर केबल कनेक्ट होता है। ये है बैलेंस सॉकेट, यहाँ बैटरी का बैलेंस पॉट कनेक्ट होता है। इसमें हम 2 से 6 सेल तक के बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। बॉडी एल्यूमिनियम का है जो हीट को एब्जॉर्ब करता है। वैसे हम अलग अलग टाइप के बैटरी को चार्ज कर सकते हैं, लेकिन हम ड्रोन में यूज करते हैं लिपो बैटरी का और आज हम लिपो बैटरी ही चार्ज करके देखने वाले हैं। ये है टैटू का 3S 11.1 volt 2700 mAh का लाइपो बैटरी। ये है बैटरी का पावर केबल, ये है बैटरी का बैलेंस जैक, ये है केबल जिससे हम बैटरी को चार्जर से कनेक्ट करेंगे। वैसे तो इसमें टी प्लग आता है, लेकिन बैटरी में है XT60 connector. यहाँ मैं दोनों को कनेक्ट करने के लिए T plug to XT60 converter का यूज कर रहा हूँ। अब बैटरी के पावर पॉट को इससे कनेक्ट करना है। इस केबल को यहाँ कनेक्ट करना है, ब्लैक को ब्लैक के साथ, रेड को रेड के साथ। ये बैटरी के बैलेंस जैक को चार्जर के बैलेंस सॉकेट से यहाँ कनेक्ट करना है। अब हमें पावर प्लग करना है। बैटरी को चार्ज करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर बैटरी टाइप सेलेक्ट करना है। हमारे पास है लिपो बैटरी। अब इंटर क्लिक करके चार्जिंग मोड सेलेक्ट करना है। चार्जर में हमें 5 मोड्स मिलता है: charge, balance, fast charge, storage, discharge. Charge mode use होता है जब बैटरी ओवर डिस्चार्ज हो जाता है, तब सिर्फ बैटरी के पावर केबल को चार्जर से कनेक्ट करके चार्ज करते हैं। और चार्ज मोड का यूज बाकी अदर बैटरीज को भी चार्ज करने के लिए होता है। बैलेंस मोड में बैटरी बैलेंस होकर चार्ज होता है। इसके लिए बैटरी के पावर केबल और बैलेंस जैक को चार्जर के साथ कनेक्ट करना होता है। और चार्जर बैटरी के सेल्स को सेंस करके इक्वली चार्ज करता है, जिससे हमारा बैटरी जल्दी खराब नहीं होता। फास्ट चार्ज मोड से बैटरी जल्दी चार्ज होता है। स्टोरेज मोड बैटरी को स्टोर करने के लिए है। मान लो आपका बैटरी फुल चार्ज है या बैटरी लो है और आपको बैटरी को कुछ दिनों तक यूज नहीं करना, तब हम बैटरी को स्टोर करके रखते हैं। और ये करने से बैटरी के पर सेल का वोल्टेज 3.85 हो जाता है, जिससे बैटरी का लाइफ बढ़ जाता है। डिस्चार्ज मोड से बैटरी के चार्ज को घटा सकते हैं। इन सभी मोड्स में से लैपो बैटरी यूजर के लिए बैलेंस मोड और स्टोरेज मोड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम बैटरी को बैलेंस मोड में चार्ज करके देखेंगे, इसलिए हम यहाँ लिपो बैलेंस सेलेक्ट करेंगे। अब हमें एम्पियर सेलेक्ट करना है, इसके लिए हम वापस से इंटर पे क्लिक करेंगे।
ये चार्जर 0.1 एम्पियर से लेकर 6 एम्पियर तक के बैटरी को चार्ज कर सकता है। हमारा बैटरी 2700 mAh का है, लेकिन चार्जर में एम्पियर सेलेक्ट करने का ही ऑप्शन है। एम्पियर निकालने के लिए हमें mAh को डिवाइड करना होता है 1000 से और हमारा एम्पियर निकल जाता है। तो अगर 2700 को डिवाइड करें 1000 से तो 2.7 आएगा। इसी तरीके से आप अपने बैटरी के mAh का एम्पियर निकाल सकते हो।
हम यहाँ 2.7 सेट करेंगे। यहाँ से हम इंक्रीज और यहाँ से हम डिक्रीज कर सकते हैं। अब इंटर क्लिक करके नंबर ऑफ सेल सेट करेंगे।
नंबर ऑफ सेल आपको बैटरी में देखने के लिए मिल जाएगा। हमारे पास 3 सेल का बैटरी है,
इसलिए मैं 3 सेल सेलेक्ट कर रहा हूँ।
वैसे ये चार्जर 2 से 6 सेल तक सपोर्ट करता है। आप अपने बैटरी के अकॉर्डिंग अपना सेटअप कर सकते हो।
अब 3 सेकंड के लिए इंटर प्रेस करना है और वापस से एंटर करके कंफर्म करना है। अब ये बैटरी चार्ज होने लगा है।
यहाँ आप चार्जिंग का सारा स्टेटस देख सकते हैं। हमारा बैटरी फुल चार्ज होने पे चार्जिंग ऑटोमेटिक कट हो जाता है। सेम इसी तरह चार्जिंग मोड को सेलेक्ट करके बैटरी को चार्ज और फास्ट चार्ज भी कर सकते हैं।
बैटरी को स्टोरेज करने के लिए मोड्स में हमें जाकर स्टोरेज सेलेक्ट करना है। इसके लिए हम यहाँ क्लिक करेंगे। अब हमें इंटर पे क्लिक करना है। अब हमें एम्पियर सेलेक्ट करना है, कितने एम्पियर से हम बैटरी को स्टोरेज करना चाहते हैं। मेरे पास है 2.7 एम्पियर का बैटरी, तो यहाँ पर हम 1 एम्पियर सेलेक्ट करेंगे क्योंकि यहाँ पर मैक्स 1 एम्पियर का ही ऑप्शन है। दोबारा से हमें इंटर पे क्लिक करना है। यहाँ पर हमें नंबर ऑफ सेल सेलेक्ट करना है। हमारा बैटरी है 3S का, तो यहाँ पर हम 3S select करेंगे। अब हमें इंटर बटन को 3 सेकेंड के लिए प्रेस करना है। अब हमें इंटर को क्लिक करके कंफर्म करना है। हमारा बैटरी स्टोरेज होने लगा है।
आप जानते हैं ये चार्जर आपको फ्री कैसे मिलेगा। इसके लिए आपको यूज करना है कूपन कोड IMAXFREE और ये कूपन कोड सिर्फ वन टाइम के लिए वैलिड है। तो जो बंदा सबसे पहले ऑर्डर करता है वो ये चार्जर फ्री लेकर के जाने वाला है। हो सकता है अभी भी किसी बंदे ने ऑर्डर ना किया हो, ये सोच करके किसी बंदे ने ऑर्डर कर लिया होगा, तो जा करके अभी चेक करो। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। जो लोग इसे बाय करना चाहते हैं उनके लिए है पूरे 200 का डिस्काउंट। सिंपली आपको यूज करना है कूपन कोड IMAX200। Bye करने के लिए आप यहाँ क्लिक करें और जाएं हमारे वेबसाइट hitechxyz.in पर। इसी के साथ हम ड्रोन, ड्रोन पार्ट्स और ड्रोन के सर्विसेज भी देते हैं जो आपको वेबसाइट पर दिख जाएगा। ज्यादा जानकारी के लिए कांटेक्ट करें हमारे कस्टमर सपोर्ट को, कॉल या व्हाट्सएप करें 9142884517 पर।